नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 6 September 2021 और स्वागत है आपका Editorial Discussion में। तीन इश्यूज आज हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहला आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे judicial role in law making. यहाँ पे आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे रिजर्वेशन से संबंधित और सबसे लास्ट में पैरा एथलेटिक्स से संबंधित आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। First important article law making में जुडिशरी के रोल से संबंधित है। आप GS Paper 2 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो, इस क्वेश्चन का टाइटल देखकर सबसे पहले आपके दिमाग में एक क्वेश्चन ये आया होगा कि ये तो सेपरेशन ऑफ पावर्स के अगेंस्ट है ना, जुडिशरी का आखिरकार law making में क्या रोल हो सकता है? जुडिशरी का काम थोड़ी ना है कानून को बनाना। जी हाँ, बिल्कुल सही, तभी तो ये आर्टिकल इंटरेस्टिंग है। कुछ समय पहले आपको याद होगा, हमारे जो अभी chief justice of India N V Ramana है, इन्होंने एक स्टेटमेंट दी थी 15 अगस्त के मौके पर। इन्होंने कहा था, चूंकि देखो पार्लियामेंट में और स्टेट असेंबलीज में आजकल जल्दबाजी में बिल पास हो जाते हैं, प्रॉपर डेलिब्रेशन नहीं होता, चर्चा नहीं होता, तो इस वजह से काफ़ी बार जुडिशरी को इंटर लॉ को इंटरप्रेट करने में दिक्कत आती है। क्योंकि देखो आमतौर पर जुडिशरी ऐसा करती है, जब किसी कानून को इंटरप्रेट करती है ना जुडिशरी और दिक्कत आती है, एम्बिग्यूटी होती है, तो जुडिशरी फिर पार्लियामेंट की या फिर स्टेट असेंबलीज की डिबेट्स को देखती है कि कानून पास करते वक्त जो लॉ मेकर्स थे उनका इंटेंशन क्या था, किस इंटेंशन के साथ कानून पास किया गया। तो वो जो डिबेट्स देखकर इंटेंशन देखी जाती है ना, उसकी सहायता से कानून को इंटरप्रेट करना आसान हो जाता है। लेकिन सोच के देखिए, जब कानून बनते बनाते वक्त डिबेट्स होंगी ही नहीं तो फिर कैसे जुडिशरी कानून को इंटरप्रेट करेगी? ये दिक्कत है। आमतौर पर कुछ एक्सपर्ट्स ये बोलते हैं, देखो इस सेशन में इतने बिल पास हो गए। भैया बात नंबर की नहीं है कि कितने बिल पास हो गए, ऐसे तो आप 100 बिल पास करवा दो बिना चर्चा के, जल्दबाजी में आपने कोई भी बिल कमेटी के पास नहीं भेजा, किसी भी बिल पे चर्चा नहीं हुई, तो ऐसे तो आप कितने बिल पास करवा दो। लेकिन अगर ऐसे बिल पास होते हैं क्यों, तो क्या देश का लोकतंत्र जो है वो मजबूत होगा? नहीं होगा। देखो पार्लियामेंट का, स्टेट असेंबली का मतलब ही ये है कि जहां पर अलग-अलग सेक्शंस से जो लोग हैं चुन के आए हैं, उनसे संबंधित जब कानून बनाए जाएंगे तो वो अपने कंसर्न्स को व्यक्त कर सकें, उस कानून को सपोर्ट कर सकें या फिर विरोध कर सकें, अलग-अलग सेक्शंस। लेकिन चर्चा ही नहीं होगी, सिर्फ कुछ ही लोगों ने बिल बनाया और उसे पार्लियामेंट में पास भी करवा दिया, इवन कंसल्टेशन भी नहीं हुआ वेरियस सेक्शन से। तो इसका मतलब तो लोकतंत्र का जो मतलब है for the people, by the people, of the people, वो कहावत ही गलत साबित हो जाती है ना, वो कोट ही गलत साबित हो जाता है। इसलिए law making में इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है, इसमें देखो कोई डाउट नहीं है। बट क्वेश्चन ये उठता है, law making में अगर इंप्रूवमेंट की भी आवश्यकता है तो ये लॉ मेकर्स जो हैं वो खुद ही इंप्रूवमेंट लाएंगे ना, कैसे वो कानून पास करते हैं, जुडिशरी का क्या रोल हो सकता है इसमें? देखो जुडिशरी कुछ काम कर सकती है, जैसे संविधान में जो प्रोविजंस है ना, उनको बाय स्पिरिट लागू करवाना। जैसे संविधान में ये लिखा हुआ है कि कैसे बिल पास हो सकता है प्रॉपर मेजोरिटी की सहायता से, लेकिन फार्म बिल्स कैसे पास हुए, ऐसा आरोप लगता है कि सिंपल बोलकर यस और नो वैसे बिल पास हो गया, तो प्रॉपर वोटिंग भी नहीं करवाई गई। जबकि देखो जो परंपरा है, ट्रेडिशन है हाउस में, वो ये है कोई भी मेंबर अगर ये मांग उठाता है कि हाँ वोटिंग होनी चाहिए तो तब वोटिंग होनी चाहिए उस बिल पर। लेकिन हालांकि चेयरमैन का आरोप ये था, मतलब चेयरमैन की सफाई ये थी कि इतना ज़्यादा शोरगुल था इस वजह से वोटिंग नहीं करवाई जा सकी और वॉइस वोट से बिल पास हो गया। तो सुप्रीम कोर्ट इस पे एक्शन ले सकती है। सुप्रीम कोर्ट बोल सकती है कि भैया ये आर्टिकल 100 का उल्लंघन है, आर्टिकल 100 के अनुसार कोई भी बिल मेजोरिटी के साथ पास किया जा सकता है, लेकिन मेजोरिटी सिक्योर हुई नहीं बिल पास करते वक्त, वॉइस वोट से बिल पास हो गया लेकिन क्लियर नहीं था कि इनफ मेजोरिटी थी बिल पास करते वक्त। एक तो काम सुप्रीम कोर्ट ये कर सकती है। दूसरा काम सुप्रीम कोर्ट ये कर सकती है कि संविधान में देखो प्रॉपर बताया गया है कि कौन से बिल को मनी बिल के तौर पे पास किया जा सकता है। सेवन ग्राउंड्स दिए गए हैं, जैसे imposition of tax, regulation of borrowing and appropriation of money out of consolidated fund of India, ऐसे ऐसे प्रोविजंस हैं, उनको मनी बिल के तौर पे पास किया जा सकता है। लेकिन सरकार ने इवन आधार बिल को भी मनी बिल के तौर पे पास करवा दिया, तो ये तो संविधान का उल्लंघन हो गया ना। सुप्रीम कोर्ट इस पे एक्शन ले सकती थी। कुछ हद तक सुप्रीम कोर्ट ने एक्शन लिया भी, लेकिन जब तब तक देखो काफी देर हो चुकी थी। जब भी इस प्रकार से संविधान का वायलेशन होना, सुप्रीम कोर्ट उसी समय इंटरवीन करे कि हाँ ऐसे आप इस प्रकार से किसी बिल को मनी बिल के तौर पे पास नहीं करवा सकते। इसके बाद और सुप्रीम कोर्ट क्या कर सकती है, देखो जब कोई बिल पास होता है उससे संबंधित पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में फाइल की जाती है ना, तो सुप्रीम कोर्ट जुडिशियल रिव्यू की अपनी पावर को एक्सरसाइज करते हुए सरकार से आंसर मांग सकती है कि ये जो कानून आपने पास किया है ये क्यों रीजनेबल है, क्या जस्टिफिकेशन है इस कानून की। मतलब स्टेट प्रॉपर पूरा डेटा देगी ना कि हाँ इस जस्टिफिकेशन के साथ ये कानून जो है वो बनाया गया है। इवन सुप्रीम कोर्ट ये क्वेश्चन भी पूछ सकती है, क्या इस कानून को पास करते वक्त प्रॉपर डेलिब्रेशन हुआ या फिर नहीं हुआ। मतलब किसी भी कानून को जस्टिफाई करने से संबंधित मामला जब सुप्रीम कोर्ट में आएगा तो सुप्रीम कोर्ट ये सब क्वेश्चन सरकार से पूछ सकती है कि इस कानून को पास करने का एम क्या था और जो आपका एम था उसको पूरा करने के लिए क्या ये कानून जो है वो सूटेबल है, क्या इस कानून से फंडामेंटल राइट्स पर एडवर्स इंपैक्ट तो नहीं पड़ेगा, मतलब ऐसा तो नहीं कि कानून का जो एम है वो तो सर्व हो जाए लेकिन बहुत ज़्यादा फंडामेंटल राइट्स पर एडवर्स इंपैक्ट पड़ जाए, तो ये भी सुप्रीम कोर्ट क्वेश्चन पूछ सकती है। इवन सुप्रीम कोर्ट ने ये जो अप्रोच है वो अडोप्ट भी की Indian hotel and restaurants association 2013 के केस में। इस केस में क्या हुआ था, महाराष्ट्र की सरकार ने क्या किया था, जो थ्री स्टार से नीचे के होटल्स हैं वहां पे तो देखो डांस बैन कर दिया था, लेकिन ऊपर के होटल्स में, थ्री स्टार से ऊपर के होटल्स में डांस चल रहा था। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भैया ये क्या कर रहे हो आप, मतलब ये तो क्लास के नाम पे आप डिफ्रेंशिएट कर रहे हो ना, जो अमीर लोग हैं वो अफोर्ड कर सकते हैं थ्री स्टार से ज़्यादा स्टार वाले होटल्स, वहां पे तो ये सब चीज़ें अलाउ हैं, डांस अलाउ है, लेकिन जो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते उनके लिए थ्री स्टार से नीचे के होटल्स हैं वहां पे डांस अलाउ नहीं है। इसके जवाब में स्टेट गवर्नमेंट ने जवाब ये दिया, थ्री स्टार और उससे नीचे के होटल्स हैं ना, वहां पे ट्रैफिकिंग होती है। मतलब कई बार ऐसा होता है कि जो डांस गर्ल्स हैं उनकी ट्रैफिकिंग करके इन होटल्स में लाया जाता है, उनको मजबूर किया जाता है नाचने के लिए। तो इसके जवाब में सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि आपके इस आर्गुमेंट का लॉजिक क्या है, मतलब क्या फैक्ट्स क्या हैं, कोई स्टडी है क्या है, कैसे आपने ये पता लगाया कि थ्री स्टार से नीचे के जो होटल्स हैं वहां पे जो डांसर्स होती हैं उनको मजबूर मजबूर किया जाता है नाचने के लिए, क्या आपके पास कोई फैक्ट्स हैं, कोई स्टडी है? कुछ भी तो नहीं है। इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने यह तर्क नहीं माना और महाराष्ट्र सरकार के इस ऑर्डर को नलीफाई कर दिया। तो इसी प्रकार से सुप्रीम कोर्ट जब कोई कानून पास हो सकता है होता है ना, सरकार से जवाब मांग सकती है कि किन फैक्ट्स के आधार पर आपने ये कानून पास किया है, क्या स्टडी के आधार पर आपने ये कानून पास किया है। इसके बाद सबसे लास्ट में आर्ग्यूमेंट और सुप्रीम कोर्ट क्या कर सकती है, देखो एक डॉक्ट्रिन है, doctrine of presumption of constitutionality. ये डॉक्ट्रिन ये कहता है कि लेजिस्लेचर जो भी कानून पास करते हैं ना, अगर वो संविधान का उल्लंघन नहीं है ना, संविधान के प्रोविजंस को वायलेट नहीं करता है ना, तो फिर सुप्रीम कोई भी जुडिशरी, हाई कोर्ट हो सुप्रीम कोर्ट हो, उसमें ज्यादा कुछ कर नहीं सकती। क्यों? क्योंकि यह माना जाता है कि लेजिस्लेचर में तो इतने सारे सेक्शंस के लोग आते हैं, अलग अलग सेक्शंस रिप्रेजेंट होते हैं, वो आपस में चर्चा करके कानून पास करते हैं, जबकि सुप्रीम कोर्ट में इतने सारे सेक्शंस के एक्सपर्ट नहीं होते। इसलिए लेजिस्लेचर ने जो कानून पास कर दिया सही है, अनटिल एंड अनलेस वो संविधान के प्रोविजंस को वायलेट ना करता हो। ये है प्रिजम्पशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी। लेकिन राइटर ये कहते हैं थोड़ा सा इसको एक्सपेंड कर दो, सुप्रीम कोर्ट ये देख ले कम से कम कि लेजिस्लेचर में जो कानून पास हुआ है वो प्रॉपर डेलिब्रेशन के बाद पास हुआ है। मतलब देखो, आमतौर पर जब कोई कानून बिना डेलिब्रेशन के और बिना फैक्ट्स और स्टडी के आधार पर पास कर दिया जाता है तो फिर सुप्रीम कोर्ट उसको भी अच्छे से जुडिशियली रिव्यू करे।
आमतौर पर सरकार के द्वारा यह कहा जा, कह दिया जाता है कि प्रिजम्पशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी है, यानी कानून संविधान का उल्लंघन नहीं करता है तो आपका कोई लेना देना नहीं है, हम कुछ भी पास करें। लेकिन नहीं, सुप्रीम कोर्ट को अभी इस पर थोड़ा एक्टिविज्म अपनाना चाहिए कि जब कोई कानून बेशक संविधान के प्रोविजंस को वायलेट ना करे, लेकिन वो जल्दबाजी में पास कर दिया, बिना चर्चा के पास कर दिया, कुछ भी चर्चा नहीं हुई और प्रॉपर स्टडी के आधार पर भी चर्चा नहीं हुई, तो उन कानूनों को एटलीस्ट जुडिशरी जो है वो रिव्यू करे अच्छे से। मतलब सिर्फ प्रोसीजर रिव्यू ना करे, एसेंस भी रिव्यू करे कि इन स्पिरिट भी कानून सही है या गलत है। अब अंत में देखो कंक्लूजन में वही आर्गुमेंट निकल के आता है, अगर लॉ मेकर्स खुद से अपने आप से रिफॉर्म लेके आए तो ज़्यादा सही है बजाय इसके कि जुडिशरी इंटरवेन करे। लेकिन बात यही है ना, नहीं करते ना ये लॉ मेकर्स, उनको लिटिल इंसेंटिव है, मतलब ज़्यादा इंसेंटिव उनके पास है ही नहीं कि वो अपनी कार्यप्रणाली को इंप्रूव करें। यही दिक्कत है। विपक्ष जो है वो भी बस पार्लियामेंट को डिसरप्ट कर दिया, एक्चुअल में कोई चेंज लाना ही नहीं चाहता, सिर्फ दिखाने चाहते हैं सारे लोग कि हम सही कर रहे हैं। तो जुडिशरी को यहाँ पे देखो थोड़ा एक्टिविस्ट बनना पड़ेगा ताकि law making की जो प्रोसेस है हमारे देश में वो इंप्रूव की जा सके। इसी से हमारा जो लोकतंत्र है वो इंप्रूव होगा। ये हमने पूरा इशू डिस्कस किया, चलते हैं आगे। इसके बाद दूसरा जो आर्टिकल है वो देखो रिजर्वेशन सिस्टम से संबंधित है। आप GS Paper 2 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेक्स्ट है? एक तरफ देखो हाल ही में नीट के एग्जाम में ओबीसी के स्टूडेंट्स को रिजर्वेशन का रास्ता साफ हो गया, दूसरी तरफ कास्ट सेंसस को लेकर डिबेट चल रही है कि क्या कास्ट सेंसस कंडक्ट होना चाहिए या फिर नहीं होना चाहिए। शुरुआत में तो राइटर ये बोलते हैं कि देखो हमारे देश में जो ये रिजर्वेशन दिया गया है कुछ कम्युनिटी के लोगों को, ये सोच के दिया गया था कि ऐसी कम्युनिटीज जिनका इतिहास में काफ़ी ज़्यादा शोषण हुआ है, जो काफ़ी ज़्यादा पिछड़ गए हैं, उनको ऊपर उठाने के लिए रिजर्वेशन देना जरूरी है ऐसी कम्युनिटीज़ को, और संविधान में इसका प्रोविजन भी किया गया। ओबीसी को हालांकि रिजर्वेशन बाद में मिला मंडल कमीशन की रिपोर्ट के बाद। शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स को रिजर्वेशन देने का जो प्रोविजन है वो पहले ही कर दिया गया था संविधान में। बट देखो चिंता की बात यह है, जैसे ओबीसी को रिजर्वेशन मिला अदर बैकवर्ड क्लासेस में, लेकिन ओबीसी के अंदर भी इतनी सारी जो कास्ट है, सभी कास्ट को समान रूप से रिजर्वेशन का लाभ नहीं मिल पाया। इसी वजह से बहुत डिमांड्स उठी हैं पिछले कुछ सालों में कि सब कैटेगराइजेशन ऑफ ओबीसी होना चाहिए, और उसके आधार पर अभी तक ओबीसी में जिन कास्ट को रिजर्वेशन का लाभ नहीं मिल पाया है उनको रिजर्वेशन का लाभ मिलना चाहिए। पिछले पांच साल का डेटा देखो ये कहता है सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब्स और सेंट्रल गवर्नमेंट के हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस में ओबीसी में देखो 97% ओबीसी के अंदर जो फायदा हुआ है वो ओबीसी के अंदर 25% जो कास्ट आती है उनको हुआ है। टोटल ओबीसी में अदर बैकवर्ड क्लासेस में नौ सौ तिरासी, नाइन एटी थ्री कम्युनिटीज हैं, लेकिन 97% जॉब्स और 97% जो एडमिशंस हैं वो तो सिर्फ देखो 25% कास्ट को गए हैं। बाकी 37% कम्युनिटीज तो ऐसी हैं ओबीसी में जिनकी जीरो रिप्रेजेंटेशन है सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब्स में और सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में एडमिशंस में। रिपोर्ट ये भी कहती है ओबीसी कम्युनिटीज में 10% कम्युनिटीज ऐसी हैं जिनको 24 यानी 25 मान लीजिए 25% जॉब्स और एडमिशंस का लाभ मिला है। यानी ओबीसी के अंदर हर एक सब ग्रुप को रिजर्वेशन का लाभ नहीं मिल पाया है जैसा कि सोचा गया था। शायद यही रीजन है कि आजकल पॉलिटिकल लीडर्स ओबीसी को एकजुट करने की कोशिश करते हैं तो सारा जो ओबीसी है वो एक तरफ जाते नहीं है पॉलिटिक्स की अगर हम बात करें। क्यों? क्योंकि ओबीसी के अंदर बहुत सारी कम्युनिटीज ऐसी हैं, अब इस पूरी ओबीसी आइडेंटिटी के साथ वो लगाव महसूस करती नहीं है, क्योंकि उनको लगता है कि हमारा कोई फायदा नहीं हुआ रिजर्वेशन से, हमारा कोई फायदा नहीं हुआ अपने आप को ओबीसी कहलवाने का, क्योंकि हमें रिजर्वेशन और एडमिशंस का लाभ मिला ही नहीं। ये सिर्फ आर्ग्यूमेंट है, मतलब इतना मजबूत भी नहीं है आंसर में देने लायक, लेकिन आर्टिकल में दिया जाता है। राइटर ये कहते हैं तो अब समय ये आ गया है कि ओबीसी के अंदर भी जिन कमिटीज को रिजर्वेशन का लाभ नहीं मिला है उनको मिलना चाहिए। लेकिन क्वेश्चन उठता है कैसे ऐसी कमिटीज की पहचान की जाए। अभी तक देखो ये सारा जो डेटा है ना ये सेंट्रल गवर्नमेंट का डेटा है, लोकल लेवल या फिर स्टेट लेवल का कोई डेटा उपलब्ध नहीं है इस बारे में। तो इसीलिए कास्ट सेंसस को कंडक्ट करना जरूरी हो जाता है। कास्ट सेंसस अगर कंडक्ट होगा तभी तो ये पता लगे ना कि ओबीसी में ये कम्युनिटीज हैं इनको रिजर्वेशन का ज्यादा लाभ हुआ है और ये जो कम्युनिटीज हैं ये बिल्कुल डिप्राइव्ड हो गई हैं, इनको रिजर्वेशन का लाभ नहीं मिला है। ये सब कैसे पॉसिबल होगा? तभी पॉसिबल होगा ना जब हम कास्ट सेंसस कंडक्ट करते हैं। कास्ट सेंसस अगर कंडक्ट किया जाता है तो ये भी पता लग जाएगा कि लिबरलाइजेशन के बाद कौन सी कास्ट को ज्यादा फायदा हुआ है, क्योंकि देखो बहुत सारी कास्ट ऐसी हैं जिसके लोग जो हैं वो ट्रेडिशनल काम में भी लगे हुए हैं अभी भी। तो कास्ट सेंसस अगर कंडक्ट करेंगे तो पता लग जाएगा कि लिबरलाइजेशन का फायदा कौन सी कास्ट को हुआ है और कौन से जो कास्ट हैं वो अभी भी पुराने कामों में ही लगी हुई है, उनको लिबरलाइजेशन का कोई फायदा नहीं हुआ है। तीन सजेशंस लास्ट में राइटर देते हैं। सबसे पहला सजेशन, सबसे पहले आप context sensitive evidence based policy option develop करो। इसका मतलब देखो ये है, देखो हर एक कास्ट की जो सिचुएशन है वो हर एक है, अलग अलग है। मतलब कोई कास्ट किसी डोमेन में पिछड़ी हुई है एजुकेशन में, कोई कास्ट एजुकेशन में ठीक है लेकिन सोशल रूप से पिछड़ी हुई है, कोई कास्ट इकोनॉमिकली पिछड़ी हुई है, सोशली एडवांस्ड है, एजुकेशनली भी एडवांस्ड है। हालांकि देखो ये कॉन्ट्राडिक्टरी हो जाता है, कोई कमिटी अगर सोशली भी एडवांस्ड होगी और एजुकेशनली भी एडवांस्ड होगी तो वो ज़्यादा संभावना ये है कि इकोनॉमिकली भी एडवांस्ड होगी।
खैर मतलब बात समझ गए ना आप कि हर एक कास्ट की सिचुएशन जो है वो थोड़ी अलग-अलग है, तो आप प्रॉपर डेटा के आधार पर ऑप्शंस तैयार करो स्पेसिफिक ग्रुप्स के लिए कि इस ग्रुप को इस प्रकार से अपलिफ्ट करना जरूरी है, इस ग्रुप को इस प्रकार से अपलिफ्ट करना जरूरी है। हमारे देश में यूके और यूएस जैसे इक्वल अपॉर्चुनिटीज कमीशन होने चाहिए, जो कि देखो दो काम करें, एक डेप्रिविएशन इंडेक्स तैयार करें, मतलब socio economic based census conduct करके ये पता लगाएं कि इस कास्ट के लोगों की यह सिचुएशन है, इस जेंडर के लोगों की ये सिचुएशन है, इस रिलीजन के लोगों की ये सिचुएशन है। तो जब देखो अलग-अलग सेक्शंस से संबंधित डेटा आ जाएगा तो फिर उसी के हिसाब से आप पॉलिसी बना लो। इसका होगा क्या, इसी से तो फिर इक्वल अपॉर्चुनिटीज हम इंश्योर कर पाएंगे सबके लिए। ऐसे कमीशंस यूएस और यूके में हैं, इंडिया में भी ऐसे कमीशंस इस्टेब्लिश किए जा सकते हैं। इसके बाद राइटर के द्वारा यह कहा जाता है, इवन देखो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस और एम्प्लॉयर्स की परफॉर्मेंस का ऑडिट होना चाहिए कि उन्होंने क्या नॉन डिस्क्रिमिनेशन की पॉलिसी को फॉलो किया है जॉब्स देते वक्त, एडमिशंस देते वक्त, और सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिली है या फिर नहीं मिली है। इससे होगा ये कि इंस्टीट्यूशन लेवल पे कैसे परफॉर्मेंस है वेरियस इंस्टीट्यूशंस की और क्या नॉन डिस्क्रिमिनेशन की पॉलिसी को फॉलो किया जा रहा है या फिर नहीं किया जा रहा है, उसको मॉनिटर करने में आसानी होगी। लास्ट में कंक्लूजन में राइटर ये बोलते हैं, देखो ये जो सजेशंस हैं वो पहले भी दिए गए हैं, मतलब लेकिन उन सजेशंस को फॉलो अभी तक नहीं किया गया है, ये दिक्कत की बात है। तो अब समय आ गया है कि रिजर्वेशन जो इतने सालों से चला आ रहा है, एक ब्रॉड पर्सपेक्टिव से एनालाइज करना कि सभी कमिटीज जिनको सोचा गया था उनको रिजर्वेशन का लाभ मिला है या फिर नहीं मिला है, अगर नहीं मिला है तो उसके लिए क्या किया जाना चाहिए। प्रॉपर डेटा के आधार पर ये पहले आइडेंटिफाई किया जाए कि किन कास्ट को, किन कमिटीज को रिजर्वेशन का लाभ नहीं मिला है, और उसके बाद हर एक कमिटी के लिए एक टेलर्ड अप्रोच होनी चाहिए, मतलब स्पेसिफिक अप्रोच होनी चाहिए। इसके बाद लास्ट आर्टिकल तो जो पैरा एथलेटिक्स चल रही हैं उससे संबंधित है। इसमें देखो हमारी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी रही है। आप GS Paper 2 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। पिछली बार जब पैरा एथलेटिक्स हुए थे ना, इंडिया को सिर्फ 4 मेडल मिले थे, लेकिन इस बार तो इंडिया की परफॉर्मेंस अच्छी है। इस बार इंडिया को मिले हैं 19 मेडल्स। इंडिया की पोजीशन है 24वीं, और जो 19 मेडल्स मिले हैं उसमें से 5 तो देखो गोल्ड हैं, 8 सिल्वर हैं और 6 ब्रॉन्ज हैं। ये देखो तब है जब आपको पता है हमारे देश में शुरुआत से ही स्पोर्ट्स को इतनी ज़्यादा तवज्जो नहीं दी जाती।
ऐसा बोला जाता है पढ़ोगे लिखोगे तो बनोगे नवाब, खेलोगे कूदोगे तो होगे खराब। तो ग्राउंड लेवल पर ही स्पोर्ट्स, सिर्फ एक गिने चुने एरियाज में ही स्पोर्ट्स को तवज्जो दी जाती है। तो धीरे धीरे इंडिया की प्रोग्रेस स्पोर्ट्स में, मतलब बड़े इवेंट्स में मेडल जीतना, खास करके ओलंपिक्स में, ये देखो बहुत अच्छा है। और जो ये डिफरेंटली एबल्ड लोग हैं, ये तो आपको पता है बहुत चुनौतियों का सामना करते हैं। हमने पहले भी एक डिफरेंटली एबल्ड पर्सन से संबंधित आर्टिकल को डिस्कस किया था कि उनके लिए तो इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं होता। आमतौर पर आप देख लीजिए, आप सरकारी बिल्डिंग्स में जाते हो या फिर इवन प्राइवेट बिल्डिंग्स में जाते हो, कितनी वो डिफरेंटली एबल्ड फ्रेंडली होती हैं। क्या वहाँ पर रैंप होता है? नहीं होता। नॉर्मल लाइफ में उन्हें बहुत सारी चुनौतियों का सामना करना पड़ता है, स्पोर्ट्स में तो दिक्कत और भी ज़्यादा है। तो ये तो उनकी विल पावर का ही नतीजा है कि वो इस पैरा एथलेटिक्स में इतने सारे जो मेडल्स हैं वो जीत चुके हैं। ये एक बात बोली जाती है, 2016 में ना एक ऑडिट किया गया था सरकार के द्वारा, एजेंसीज को ना कई सारे अर्बन सिटीज में तो एक भी बिल्डिंग नहीं मिली जो डिफरेंटली एबल्ड फ्रेंडली हो। मतलब अर्बन एरियाज में ही अवेयरनेस नहीं है तो रूरल एरियाज में तो सिचुएशन क्या ही होगी, आप अंदाजा लगा सकते हो। और जिन लोगों ने इस पैरा एथलेटिक्स में मेडल जीता है उनमें से कई लोग तो ऐसे हैं जिनकी स्टोरीज बहुत ज़्यादा इंस्पायरेशनल हैं। मतलब जैसे 19 लोग जिन्होंने मेडल जीता है उनमें से किसी का एक्सीडेंट हो गया था, जीवन में बहुत एडवर्स सर्कमस्टांसेस थी, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी, उन्होंने अपनी एनर्जी को स्पोर्ट्स की तरफ डाइवर्ट किया और उन्होंने अब पूरे देश का नाम रोशन किया है। मतलब ऐसी ऐसी स्टोरीज हैं जिनसे सही में बहुत ज़्यादा मोटिवेशन, बहुत ज़्यादा इंस्पायरेशन आए कि हालात कितने भी ख़राब हों, आपको हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं पैरा एथलेटिक्स से संबंधित। एक दो स्टोरी हम आगे डिस्कस भी करेंगे ताकि उनको आप ऐसे में इस्तेमाल कर सको, अपने आंसर राइटिंग में कहीं इस्तेमाल कर सको और अपने जीवन में भी कभी अगर थोड़ी सी भी निराशा हाथ लगे तो ऐसी स्टोरीज से हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। आज हमने तीन इश्यूज को डिस्कस किया। Thank you, thank you very much for discussion.